नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI Exam Solutions में। दोस्तों, उत्तर रेलवे ने आईटीआई अप्रेंटिस के लिए तीन हज़ार तिरानवे वैकेंसीज निकाली थी, जिसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 11 दिसंबर से होना था। इसका रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हो चुका है। अब हम इस रजिस्ट्रेशन का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को जानेंगे। तो सबसे पहले हमें उत्तर रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद हमें click here to online application पर क्लिक करना है। आपको दो ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे होंगे दोस्तों, एक है onlineapplication, दूसरा है लॉगिन। लॉगिन आप उस कंडीशन में कर सकते हैं अगर आपने रजिस्ट्रेशन करा है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करा है तो आप जाएंगे onlineapplication पे। onlineapplication पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन के वही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पे दिखने वाले हैं, जैसे कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, पर्टिकुलर डिवीजन पे कितनी वैकेंसीज हैं, तो आप इसको यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। Then आप अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे, फुल आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। Then यहाँ पे आपको प्रोसीड टू onlineapplication पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको अपनी एसेंशियल डिटेल को फिल करना है। वर्ग में आप S C, S T, O B C या अनरिजर्व आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो आपको यहाँ पे यस सेलेक्ट करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो आपको गिवन ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है। Then आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों, email will be your login ID. Login ID के टाइम पे आपको अपनी ईमेल आईडी को डालना होगा। और इस चीज का भी ध्यान रखना है कि अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है उसके बाद आप candidate name, email, mobile number, Aadhaar number, date of birth और बाकी जितना भी यहाँ पे आपने फिलअप करा है उसमें से आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि जितनी भी डिटेल आप डाल रहे हैं वो डिटेल आपकी बिल्कुल सही हो। उसके बाद आप लॉगिन करेंगे। यूजर आईडी जैसे बताया था आपका मेल आईडी होगा, पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर तुरंत आ जाएगा एंड आप पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक करेंगे। Then आप यहाँ पे pay online fee and fill application पर क्लिक करेंगे। आपको फॉर्म फिल करने से पहले पेमेंट करनी होगी, तो आप पहले पेमेंट करेंगे then आप फॉर्म फिल करेंगे। तो चलिए फॉर्म फिल करने के लिए पेमेंट भी कर देते हैं। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपको दोबारा यूजर आईडी और पासवर्ड डालना होगा। आप पेमेंट ऑलरेडी कर चुके हैं या आपको यहाँ पे अमाउंट दिख रहा होगा। Then आप एप्लीकेशन को फिलअप करेंगे। देखिए इसमें क्या क्या फिल करना है, पहले हम एक बार देख लेते हैं। आपको अपनी पर्सनल डिटेल जैसे father name, nationality, religion, address आदि डालना है। यहाँ पर हम अपनी पर्सनल डिटेल डालना शुरू करते हैं। एक्चुअली में ये केवल मैं आपको रेफरेंस के लिए दिखा रहा था, तो मैं यहाँ पे रैंडमली फादर नेम पे फादर नेम डाल रहा हूँ, क्योंकि मुझे एक्चुअली में फॉर्म फिल तो नहीं करना था, बस आपको दिखाने के लिए मैंने पूरा प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट करा है। आपको एक पहचान चिन्ह देना होगा, जैसे कोई तिल है आपके तो आप वो यहाँ पे लिख सकते हैं। एड्रेस लाइन सेलेक्ट करेंगे। Then किस स्टेट से आपने ये आईटीआई करी है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए क्लस्टर ऑप्शन में आपको वो स्टेट चूज करना है जहाँ पे आप अप्रेंटिस करने के इच्छुक हैं। जब आप वो स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यूनिट ऑप्शन का ऑप्शन आएगा। यूनिट ऑप्शन में आपको अपना प्राइमरी जो आपकी पसंदीदा जगह है उसको आप सबसे पहले चूज करेंगे। उसके बाद आपके पास यूनिट ऑप्शन टू आएगा, then unit option three आप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको यूनिट ऑप्शन वन के अलावा अगर आप और दूसरा कोई यूनिट ऑप्शन चूज नहीं करना चाहते तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको सारे यूनिट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको टेंथ का बोर्ड सेलेक्ट करना है। मैं रैंडमली डाल रहा हूँ यहाँ पे year of passing, maximum marks और टोटल मार्क्स कितने आए, परसेंटेज ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा। Then ITI select करना है आपको यहाँ पे। Then आप आईटीआई पास कब करी आप वो डालेंगे।
बाकी आप फिल करना चाहते हैं आप फिल कर सकते हैं, और अगर आप इसको स्किप करना चाहते हैं आप स्किप कर सकते हैं। आईटीआई सेमेस्टर फर्स्ट के मार्क्स डालना यहाँ पे कंपलसरी है। सारी डिटेल फिल करने के बाद आप सेव एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे एंड आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे फिल हो चुकी है। सेव एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगा click here to upload documents. Then यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे। आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है, left thumb impression, signature, tenth certificate, tenth marksheet और आईटीआई मार्कशीट को यहाँ पे आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आप click here to review and finalize application पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है payment profile document application is complete, you can finalize application, click button below to finalize the application. And यहाँ पे आप चेक बॉक्स पर क्लिक करके आप फाइनल सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे एंड then आपका एप्लीकेशन फाइनली सबमिट हो चुका है। उसको आप डाउनलोड या प्रिंट कर सकते हैं। सो दोस्तों ये था फुल प्रोसेस उत्तर रेलवे अप्रेंटिस भर्ती के फॉर्म को फिलअप करने का। सो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching.